प्रिय विद्यार्थियों, मैं DK MISHRA सह आचार्य बीए तृतीय वर्ष प्रथम प्रश्न पत्र जैन दर्शन के प्रमुख सिद्धांत के अंतर्गत आज का टॉपिक है सप्तभंगी। पिछले व्याख्यान में हमने अनेकांतवाद पर प्रकाश डाला, स्यादवाद के बारे में भी चर्चा किया। आज सप्तभंगी के बारे में चर्चा करेंगे। जैसा कि आप जान चुके हैं कि जैन दर्शन अनेकांतवादी दर्शन है। अनेकांतवाद एक दर्शन का नाम है, अनेकांतवाद एक विचार का नाम है। जैन दर्शन में प्रत्येक वस्तु अनंत धर्मात्मक है। यह अनंत धर्मात्मक वस्तु ही अनेकांतवाद है। इस अनंत धर्मात्मक वस्तु के प्रतिपादन की पद्धति का नाम स्यादवाद है। प्रतिपादन के तरीके का नाम स्यादवाद है। प्रतिपादन के दृष्टिकोण का नाम स्यादवाद है। किंतु कितने दृष्टिकोण से प्रतिपादित किया जा सकता है, कितने प्रकारों से हम स्यादवाद को या अनंत धर्मात्मक वस्तु को कितने तरीके से, कितने प्रकारों से, कितनी शैली में हम इसका निरूपण कर सकते हैं। जो निरूपण की पद्धति है, निरूपण के तरीके हैं, उसे ही हम सप्तभंगी कहते हैं। यानी अनंत धर्मात्मक वस्तु का प्रतिपादन सात तरीकों से, सात प्रकारों से किया जा सकता है। उन प्रकारों को ही समाहार रूप में सप्तभंगी नाम दिया गया है। कहा गया है सप्तानम सप्तानाम भंगानाम समाहारः इति सप्तभंगी। सात भंगों के समूह को सप्तभंगी कहते हैं। भंगों का अर्थ प्रकार से है, यानी अनंत धर्मात्मक वस्तु को प्रतिपादन करने के सात प्रकार हैं और उन प्रकारों को सप्तभंगी नाम दिया गया है। सप्तभंगी अभिव्यक्ति की एक ऐसी विधा है, एक ऐसा तरीका है जो वस्तु में विवक्षित धर्म का प्रतिपादन करती है, किंतु अविवक्षित धर्मों की उपेक्षा नहीं करती। विवक्षित का अभिप्राय यहाँ सामने से है, प्रधानता से है, जो सामने दिखाई देता है उसका तो प्रतिपादन, किंतु जो दिखाई नहीं देता है, जो अप्रधान रूप में है, उसको भी उपेक्षा नहीं किया जाता।
इस विवक्षित और अविवक्षित धर्मों के प्रतिपादन हम सप्तभंगी में करते हैं। सप्तभंगी की परिभाषा प्रश्नाव प्रश्नवसादेक अस्मिन् वस्तुन्य विरोधेन विधि प्रतिषेध कल्पना सप्तभंगी। एक ही वस्तु में बिना किसी विरोध के विधि और निषेध की कल्पना करना सप्तभंगी है। एक ही वस्तु में, एक ही पदार्थ में बिना किसी विरोध के उसके विधेयात्मक रूप का भी कल्पना करना, प्रतिपादन करना और उसके निषेधात्मक रूप का भी प्रतिपादन करना, किसी की उपेक्षा नहीं करना, यह सप्तभंगी है। सप्तभंगी के सात भंग इस प्रकार हैं। पहला भंग है स्यादस्ति, दूसरा है स्यात नास्ति, तीसरा भंग है स्यात अस्ति स्यात नास्ति, चौथा भंग है स्यात अवक्तव्य, सप्तभंगी का पांचवा भंग है स्यात अस्ति स्यात अवक्तव्य, छठा भंग है स्यात नास्ति स्यात अवक्तव्य, सातवां और अंतिम सप्तभंगी का प्रकार है स्यात अस्ति स्यात नास्ति स्यात अवक्तव्य। इस प्रकार आज हम सप्तभंगी के सातों भंगों के नाम गिनाए हैं। आगे के व्याख्यान में इन सातों भंगों के प्रकारों पर, सातों भंगों के स्वरूप पर उदाहरण से हम समझेंगे। आज इतना ही।